तो डॉक्टर साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि किस तरह से हम ये चुनते हैं कि हम अपने इस समेकित कृषि प्रणाली में कौन-कौन से उत्पादों को ले जाने वाले हैं मार्केट तक?
मुख्य रूप से जो समेकित कृषि प्रणाली काफ़ी फ़ायदेमंद होती है, उसमें पशुपालन के साथ मछली पालन, उसके साथ बकरी पालन, बत्तख पालन और उसके साथ सब्जियों का उत्पादन करना।
हम्म, हम्म। हम्म,
क्योंकि समेकित कृषि प्रणाली के अंतर्गत कई मॉडल्स हैं, लेकिन सबसे फ़ायदेमंद मॉडल जो मैंने अभी जिसकी चर्चा की, अगर किसान इसको, इसका समायोजन अपनी प्रणाली के अंतर्गत करते हैं तो निश्चित रूप से सालों भर वो आमदनी प्राप्त करते रहेंगे।
तो फलों के जो बगान लगे हुए हैं यहाँ पर, तो क्या सब्जियों के भी इस तरह के बगान हो सकते हैं?
बिल्कुल, हम लोग अभी देखेंगे कि हम लोग अभी इसको ट्रिमिंग करते हैं इसको अमरूद को, और उसके बाद बीच में हम लोग सीधे सीधे दो तीन लाइन सब्जियां लेते हैं।
हम्म, हम्म।
हम तालाब के भिंडों पर, तालाब का बंद है उसके साइड में हम सब्जियां लेते हैं, और जिससे हमको सालों भर अपने घर के लिए ही नहीं, उसके उसको आमदनी होती है, साथ में बेचने में भी हम उसको काम में लाते हैं।
हम्म, बेचने के लिए भी। तो किसान भाइयों, आपने ज़रूर गौर किया होगा कि अमरूद के पौधे यहाँ पर अगर देखा जाए तो बाकी के अपेक्षाकृत काफ़ी छोटे-छोटे हैं और फल देने में ये बहुत ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। तो ऐसा इस तरह के पौधों का चुनाव भी किस हिसाब से करना चाहिए?
इसमें मुख्य रूप से अमरूद की नस्ल पर ध्यान देते हैं। जैसे यहाँ पर इलाहाबाद सफ़ेदा मुख्य रूप से हम लोगों ने लगाया है।
हम्म, हम्म,
छोटे पौधे होने के कारण पौधे फल का आकार बहुत ज़्यादा होता है और हम लोगों को वज़न के हिसाब से ही हम लोगों को मार्केट में उसका दाम मिलता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसीलिए पौधे छोटे होने के बावजूद हमारे किसानों को इसमें अतिरिक्त लाभ मिलता है। साथ में आप गौर कर रही होंगी कि यहाँ पर हम लोगों ने किसानों को एक चीज़ बता रहे हैं कि यहाँ पर हम लोग कैसे इस पौधे से हम लोग पौधे भी तैयार कर सकते हैं, और इस ये ये हमारा एक मेजर सोर्स है आमदनी का।
हम्म, हम्म, जी हाँ, बाहर भी किसान भाई सप्लाई कर सकते हैं इस तरह का, जिसे कलम लगाना बोलते हैं।
सालों में लगभग जी बिल्कुल जी।